नमस्कार, जय हिंद साथी। अगर आपका सपना है PH.D करना और हिंदी मीडियम की किसी प्रसिद्ध विश्वविद्यालय से PH.D करने का सपना है तो आपके लिए सबसे अच्छा ऑप्शन है मोहनलाल सुखाड़िया विश्वविद्यालय उदयपुर। और इसके साथ साथ आपके लिए यह जानना भी बेहद जरूरी है, जब हम PH.D की फीस की बात करते हैं, अभी हाल ही में राजस्थान विश्वविद्यालय का PH.D का एग्जाम हुआ था जिसकी फीस थी इकतीस सौ रुपए के लगभग, लेकिन मोहनलाल सुखाड़िया विश्वविद्यालय ने जो फीस है उसकी फीस को बहुत कम कर रखा है। जनरल कैटेगरी के लिए एक हजार रुपए है, ओबीसी एससी एसटी के लिए पांच सौ रुपए है, तो स्टूडेंट पर भी ज्यादा भार इसका नहीं पड़ेगा। और इस बार जो PH.D है ये नए रूल के अनुसार कराई जा रही है। पहले PH.D में यह होता था, नेट और जेआरएफ के जो स्टूडेंट्स होते थे उन्हें एग्जाम से छूट दी जाती थी और उससे पहले तो उनका सीधा ही PH.D में एडमिशन हो जाता था, लेकिन इस बार सभी छात्रों को एग्जाम देना पड़ेगा। जो जितना अच्छा प्रदर्शन करेगा उसका PH.D में नंबर आएगा। दूसरा बड़ा महत्वपूर्ण पॉइंट है, पहले जो फर्स्ट पेपर होता था वो नेट के पेपर के अनुसार होता था, लेकिन इस बार नए रूल के अनुसार जो PH.D का जो फर्स्ट पेपर हो रहा है वो रिसर्च वाला हो रहा है, पूरा एक अनुसंधान वाला हो रहा है पूरा, जिसमें से 50 क्वेश्चन आएंगे। और राजस्थान विश्वविद्यालय का हाल ही में PH.D का एंट्रेंस एग्जाम हुआ है, उसमें भी यही रूल लागू किया गया था। पूरा फर्स्ट पेपर जो था वो रिसर्च वाला पेपर था, नेगेटिव मार्किंग बिल्कुल नहीं थी और सब्जेक्ट का पेपर था। तो सब्जेक्ट के पेपर की बात करते हैं तो उसमें 75 क्वेश्चन थे, लेकिन यहां पर 50-50 क्वेश्चन आएंगे मोहनलाल सुखाड़िया विश्वविद्यालय के अंदर। इसके जो परीक्षा है अप्रैल में परीक्षा होने वाली है, कितनी सीटें हैं, पूरी प्रोसेस के बारे में हम विस्तार से हम एक बार जान लेते हैं। जी, पूरी प्रोसेस के बारे में एक बार विस्तार से जान लेते हैं। सबसे पहले तो हम बात करते हैं 23 फरवरी से इसके फॉर्म अप्लाई किए जाएंगे, 12 मार्च तक इसके फॉर्म भरे जाएंगे, ठीक है ना, महत्वपूर्ण पॉइंट आपके लिए। इसके बाद हम बात करते हैं कि योग्यता क्या है। उसके बाद एग्जाम का सेंटर को भी देख लीजिए। जो इसका एग्जाम का सेंटर है, अप्रैल में एग्जाम होगा और सेंटर उदयपुर आएगा। सभी छात्रों का जो सेंटर है वो उदयपुर में होगा, केवल एक ही सेंटर है उदयपुर, बाकी कोई सेंटर का ऑप्शन नहीं है, ठीक है। इसके बाद हम बात करते हैं एलिजिबिलिटी की बात करते हैं, पोस्ट ग्रेजुएशन डिग्री जिसमें 50% नंबर होने चाहिए, और ओबीसी एससी एसटी के लिए छूट दी गई है पांच परसेंट की, तो उनके लिए पचास परसेंट नंबर होने चाहिए। और जिसने चार साल की जिसने यूजी की है फोर ईयर की, उसके लिए पिचहत्तर परसेंट इसमें दे रखा है। इसके बाद नेट नेट यूजीसी सीएसआईआर वाले जो छात्र हैं उनको एग्जाम से कोई छूट नहीं दी गई है, सभी को एग्जाम देना पड़ेगा। रिजर्वेशन जो राजस्थान सरकार ने दे रखा है उसी के अनुसार आपका रिजर्वेशन होगा, जो राजस्थान सरकार ने जैसा दे रखा है वैसा ही रिजर्वेशन आपके लिए मिलेगा, ठीक है। इसके बाद अब हम बात कर लेते हैं फीस। आप फीस को देखोगे तो मेरे को बहुत अच्छी लगा यहां पर इसको देखकर। PH.D के लिए अक्सर जो फीस है वो बहुत ज्यादा होती है। राजस्थान विश्वविद्यालय की फीस भी बहुत ज्यादा थी। हर एक स्टूडेंट फॉर्म भरने से पहले सौ बार सोचता है कि फीस बहुत ज्यादा है, लेकिन यहां पर हम बात करते हैं तो एक हजार फीस है, एक हजार फीस है ओबीसी और एमबीसी जो क्रीमी लेयर है जी, ठीक है ना। बाकी जो नॉन क्रीमी लेयर है उनकी सबकी पांच सौ रुपए की फीस है। इसके बाद हम बात करते हैं अगला है जो इसका टेस्ट की जब बात करते हैं तो सौ मल्टीपल क्वेश्चन होंगे, जिसमें से 50 क्वेश्चन फर्स्ट के होंगे, रिसर्च मेथोडोलॉजी के होंगे, और 50 प्रश्न आपके सब्जेक्ट के होंगे। तो केवल जो आपका पेपर होगा वो सौ क्वेश्चन का पेपर होगा और 50 फर्स्ट पेपर में, 50 आपके सेकंड पेपर में होंगे, ठीक है। इसके बाद हम बात करते हैं जनरल कैटेगरी को 50 परसेंट नंबर लेकर आना जरूरी है और ओबीसी एससी एसटी को 45 परसेंट नंबर लेकर आना जरूरी है। उसके बाद ही उसकी गिनती की जाएगी किसमें, एक कट ऑफ के दायरे में, बाकी उसको निकाल दिया जाएगा। अब बात है कि ये 50 परसेंट नंबर कैसे लेकर आने हैं। ये 50 परसेंट नंबर जो है, ये जो 100 क्वेश्चन होंगे इसमें से 50 क्वेश्चन आपके दोनों में इंक्लूड, दोनों में सही होने चाहिए, तब जाकर आप कट ऑफ के दायरे में आएंगे, ठीक है। इसके बाद हम बात करते हैं सिलेबस वही रहेगा जैसा नेट वाला है। इसके बाद हम सीटों की बातें कर लेते हैं, भाई सीटें कितनी हैं। एबीएसटी की सीटें की बात करते हैं, लेखा शास्त्र और सांख्यिकी की चार सीटें हैं, बैंकिंग एंड बिजनेस की व्यवसायिक की नील कोई सीटें नहीं है, व्यवसायिक प्रशासन की सात सीटें हैं, मैनेजमेंट प्रबंधन अध्ययन की तीन सीटें हैं, टूरिज्म की कोई सीटें नहीं है। इसके बाद लॉ की बात करते हैं, कानून की दो सीटें हैं, एजुकेशन की जो सीटें हैं वो ठीक दे रखी है, एजुकेशन की सीटें पंद्रह दे रखी है, इकोनॉमिक्स की जो सीटें हैं ग्यारह हैं, जियोग्राफी की नौ सीटें हैं, जियोग्राफी की भी अच्छी सीटें हैं। इसके बाद हम बात करते हैं इसके बाद है गृह विज्ञान की चौदह सीटें हैं, पत्रकारिता और संचार की तीन सीटें हैं, पुस्तकालय और सूचना विज्ञान की एक सीटें हैं, राजनीतिक विज्ञान की पाँच सीटें हैं, मनोविज्ञान की कोई सीटें नहीं है, साइकोलॉजी की। अगला है पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन, लोक प्रशासन की जब बात करते हैं तो उसकी दो सीटें हैं, लोक प्रशासन की दो सीटें हैं, समाजशास्त्र की उन्नीस सीटें हैं, अंग्रेजी की आठ सीटें हैं और हिंदी की पाँच सीटें हैं, इतिहास की चार सीटें हैं, जन विद्या एवं प्राकृत की एक सीटें हैं, संगीत की छह सीटें हैं, संगीत की बड़ी अच्छी सीटें हैं। इसके बाद फिलोसफी की बात करते हैं तो फिलोसफी की कोई सीट नहीं है, राजस्थानी लैंग्वेज की भी कोई सीटें नहीं है और संस्कृत की सिक्स सीटें हैं और उर्दू की बात करते हैं तो कोई सीट नहीं है। विजुअल आर्ट्स की बात करते हैं तो दृश्य कला की चार सीटें दृश्य कला की दे रखे हैं और जैव तकनीकी की पाँच सीटें हैं, जैव तकनीकी की पाँच सीटें हैं। बोटनी की बात करते हैं, बोटनी की बात करते हैं तो बोटनी की जो सीटें हैं, बोटनी की जो सीटें हैं, बोटनी की जो सीटें हैं वनस्पति की बारह सीटें हैं। बोटनी की कितनी सीटें हैं? बोटनी की जो सीटें हैं वो बारह सीटें हैं। रासायनिक विज्ञान केमिकल साइंस की अट्ठाईस सीटें हैं, काफी अच्छी सीटें खाली है। कंप्यूटर विज्ञान की कोई सीट नहीं है। गणित मैथमेटिक्स एंड स्टैटिस्टिक्स की चौदह सीटें हैं। भेषज विज्ञान की पंद्रह सीटें हैं। भौतिक विज्ञान की तीन सीटें हैं। प्राणी विज्ञान की छब्बीस सीटें हैं। जूलॉजी की चार सीटें हैं और पर्यावरण विज्ञान की कोई सीट नहीं है। फिजिकल एजुकेशन एंड योगा की कोई सीट नहीं है। वुमेन स्टडीज की भी कोई सीटें नहीं है। तो ये सीटें हैं जो मैंने आप जो मैंने आपके लिए बताई है। अगर आपका सब्जेक्ट इनके अंदर है तो आप PH.D के लिए अप्लाई कर सकते हैं। इसके बाद जो आपको फॉर्म को जो जमा करना है, आपको फॉर्म को भी जमा करना है। यहां पर कॉन्टेक्ट नंबर दे रखा है, copy PS vice vice chancellor for kind information of VHC, the dean, यहां पर पूरा एड्रेस दे रखा है, the director faculty and management studies Udaipur, the chairman faculty of science social humanities और मैनेजमेंट लॉ एजुकेशन यहां पर। इसके बाद है द रजिस्टर MLSU उदयपुर और गार्ड फाइल। तो कॉपी यहां पर, यहां पर भी दे रखी है। तो यहां पर आप अप्लाई कर सकते हैं फॉर्म। लास्ट जो तारीख है वो 12 मार्च है, 12 मार्च तक आप अप्लाई कर सकते हैं। 23 फरवरी से, फीस ज्यादा नहीं है। और उदयपुर एक घूमने के लिए भी अच्छा जगह है और देखा जाए PH.D के लिए भी बड़ा अच्छा जगह है उदयपुर। हिंदी मीडियम के लिए बहुत अच्छा अवसर है आपके लिए PH.D करने का। और जो छात्र राजस्थान के हैं उन्हें राजस्थान सरकार भी बीस हजार रुपए पर मंथ स्कॉलरशिप भी देती है। तो अगर आपका नेट, अगर आपका जेआरएफ नहीं है तो बीस हजार रुपए पर मंथ आपको राजस्थान सरकार भी स्कॉलरशिप देगी। तो आप यहां पर अप्लाई आप कर सकते हैं। तो ठीक दोस्तों, शुक्रिया, धन्यवाद और जय हिंद।